नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटिजनशिप यानी NRC में उन सभी भारतीय नागरिकों के नाम, पते और फोटोग्राफ हैं जो 25 मार्च 1971 से पहले से असम में रह रहे हैं। अभी भारतीय सरकार ये अभियान चला रही है कि जो लोग भारत में बांग्लादेश से घुसपैठ करके आए हैं उन्हें या तो भारत से निर्वासित किया जाए या उनके सभी अधिकार खत्म किए जाएं। वहीं राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर में ये आश्वासन भी दिया गया है कि जो लोग वैध नागरिक नहीं पाए गए हैं उन्हें निर्वासित नहीं किया जाएगा। अभी वर्तमान में भारत में 3 करोड़ बांग्लादेशी अवैध लोग रहते हैं। असम और पूर्वोत्तर के बांग्लादेशी सीमा से लगे राज्यों में घुसपैठ की समस्या कांग्रेस पार्टी की अदूरदर्शिता का नतीजा है, जिसने हमेशा वोट बैंक और तुष्टिकरण की नीति को बढ़ावा दिया। अवैध बांग्लादेशियों को ये देश शायद ही कभी बर्दाश्त करेगा। देश की एकता व अखंडता से समझौता कर गरीबी व भुखमरी को आधार मानकर ये अवैध बांग्लादेशी लोग यहाँ आ रहे हैं। इस समस्या पर देश भर में व्यापक व गंभीर विचार मंथन की जरूरत है। इससे पहले ममता बनर्जी का यह बयान आ चुका है कि कोई असम या पश्चिम बंगाल में रहने वाले बांग्लादेशी लोगों पर हाथ लगाकर दिखाए। आप इस बयान पर क्या सोचते हैं, हमें अपनी राय दें।